करोना वैक्सिनेशन प्रक्रियलो भारत वंद कोटल डोसल वैक्सिनेशन नुँ विनियोगिंचिन नेपध्यों लो प्रधानी मोदी जातिन उद्धेसिन्ची प्रसंगिंचारू वंद कोटल डोसुल वैक्सिनेशन माईलू रायनी चेरु कोवडं देश चरित्रडो वो कोत्त अध्याय मनी तेलपर भारतलो वैक्सिनेशन प्रक्रिय द्वारा देश सक्ति एंटो प्रपंचानी की चूपिंचा मनी चेपपर कटि नमयन लक्षियारनू देशं विजेवन्तंगा चेरुको गलदानी चपपडानी की इदोक निदर्सन मननारू देशों लोनी मारुमोल प्रांतालको कूडा टीकालू अंधिन चामनी तेलपर भारतलो वैक्सिनेशन स्यस्त्रिय पद्धतुल पई आधार पड़ी कोनसागिन्दानी चेपपकोच्छ प्रति वक्करू इपटिकी करोना जाग्रतलू पाटिन चाल सिन्देनानी स्पस्टों चेज़ारू कबाईटक कु वेल्डेन अपड़ू चेपपुलू यला वेसकुन्टामू अंते साधारणंगा मास्क कूडा धरिन चाला नी चेपपर देश युवतक कु उपाधिय अवकासाल कोडा पिरिगुतुन्ना अन्नरू करोना वैक्सिनेशन प्रक्रिया विजेवन्तंगा कोनुस आगुतुन्न ने पध्योलो करोनानू तट्टुकोने सेक्ती प्रजलकु वस्तोंदनी तेलपर देशों लो पेदा धनिका अने तेडालू लेकुंडा अंदर की वैक्सिनलो अंदा यनी चपर रोजकु कोटी डोसल वैक्सिनलो वेड मंटे इदी साधरन विश्यकादनी करोना कटडिकी यन्नो चरलू चेपट्टामनी फ्रधानी मोधी स्पस्टोंचे सर नमस्कार मेरे प्यारे देश्वासियों आज मैं अपनी बात की शुरुवात एक बाद एक वेद वाक्य के साथ करना चाहता हूं कुरुतम में दक्षिने हस्ते जयो में सव्याहित हूं इस बात को भारत के संदर्व में देखें तो बहुत सीधा साधा अर्थ यही है हमारे देश ने एक तरफ करते वका पालन किया तो दूसरी तरफ उसे बड़ी सफलता भी मिली कल 21 अक्तुबर को भारत ने 1,000,000,000,000,000 करोड वैक्सिन डोज का कठीन लेकिन असाधारन लक्ष्ण प्राव्ष्ण का कठीन इस उपलबदी के पीशिन असाधारन लक्ष्ण प्राव्ष्ण तकीन करतव्य श्क्ति लग्न दिक पीछ एंग से इसलिए ती करोज सफलता हूँ इसलिए हर देश्वासी ये सफलता कि भारत की सफलता है सभी धर देश वासी की सफलता रदय से बढ़ाई देता हूं मैं इसके लिए सभी सो करोड व्यक्सिन दोच ये केवल एक आंकड़ा नहीं है ये देश के सामर्थका पतिवीम्ब है इतिहास के नए अध्याय की रचना है ये उस नए भारत की तस्वीर है जो कठीन लक्ष निर्धारित कर उन्हें हासिल करना जानता है ये उस नए भारत की तस्वीर है जो अपने संकल्पों की सिद्धी के लिए परिश्रम की पराकाष्ठा करता है साथियों आज कई लोग भारत के बैक्सिनेशन प्रोग्रेम की तुन्ना दुनिया के दूसरे देशों से कर रहे हैं भारत ने जिस तेजी से सो करोड का वन बिलियन का आकड़ा पार किया है उसकी सराना भी हो रही है लेकिन इस विश्ट्रेशन में एक बात अक्सर छूड जाती हैं कि हमने ये शुरुवात कहां से किया हैं दुनिया के दूसरे बड़े देशों के लिए वैक्सिन पर रिसर्च करना वैक्सिन खोजना इसमें दस्यकों से उनकी महारत हैं एक्सपर्टाइज थी भारत अधिक तक इन देशों की बनाई वैक्सिनेशन पर ही निरफर रहता था हम भार्चे मंगवाते थे इसी वज़े से जब सो साल की सबसे बड़ी महामारी आई तो भारत पर सबान उठने रगे क्या भारत इस वैक्सिक महामारी से लड़ पाएगा भारत दूसरे देशों से इतनी वैक्सिन खरेंदे का पैसा कहां से लाएगा भारत को वैक्सिन कब मिलेगी भारत के लोगों को वैक्सिन मिलेगी भी या नहीं क्या भारत इतने लोगों को टीका लगा पाएगा कि महामारी को फैलने से रोक सके बाती भाती के सवाल थे लेकिन आज ये सो करोड वेक्षिन डोज हर सवाल का जवाब दे रहा है भारत ने अपने नागरिकों को सो करोड वेक्षिन डोज लगाई हैं और वो भी मुक्त बिना पैसा लिए साथियों सो करोड वेक्षिन डोज का एक प्रभाव ये भी होगा कि दुनिया अब भारत नमस्कार मेरे प्यारे देश्वासियों आज मैं अपनी बात की शुरुवात एक बात एक वेद वाक्य के साथ